नमस्कार दोस्तों स्वागरे अब सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज कि इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग योंग टू एप परमिशन एरर प्रॉब्लम सॉल्फ कैसे कर सकते हैं अगर दोस्तों आपको यह प है वह काम करना है बंद कर देते हैं ठीक है तो यह बड़ा इश्यू है तो आप दोस्तों वीडियो के सारान तक बने रहे हैं जो भी मैं आपको सॉल्फ करना है प्रॉब्लम आपका डेफिनेटली सॉल्फ हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को स सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें और अगर आप उनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शिन पर लिंक मिल जाएगा चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों यहापको सबसे पहला चीज उस एप को है ठीक है ओके तो जस फॉर एक्जंपल यहाँ पर कुई आप्लिकेशन हम ले लेते हैं मान लेजिए आपके स्नैप चैट परमिशन पर एरर आ रहा है तो आपको वह एप सर्च करना है एंडेंट उस एप को यहाँ पर अपडेट पर क्लिक करके अपडेट कर देना है जैसे आप यह को अपडेट करोगे वेट कीजिए अपडेट कॉंपलीट होने के बाद सेटिंग पर जाएंगे स्क्रॉल डाउन कीजए एप के अंदर पर जाएंगे दुबारा से स्कूल डाउन कीजिए और आपके जो एप है उसको find out कीजिए हमने Snapchat के example यूज किया है तो हम उसी को search करेंगे ठीक है तो Snapchat पर जाना है storage option पर click करना है clear data पर click करना है और data को यहाँ पर clear कर देना है ओके करके जैसे data clear होगा permission पर जाए सारे permissions allow कर दें सारे permissions allow करने के बाद दोस्तो आप जो है अपने device को restart करें permission को allow कीजिए check कीजिए solve हो जगा problem ठीक है इस तरह के से दोस्तो आप अपने problem को fix कर सकते है और दोस्तो यहाँ पर आएए मैं आपको बता रहता है permission allow के से करना है तो यहाँ पर दोस्तो आईए हम जाते दुबारा से स्नेपचेट पर तो clear data करने के बाद दोस्तो परमिशन के option यहाँ पर मिल जाएगा तो call locks पर जाना है allow करना है camera option पर जाना है allow करना है ठीक है इस तरह किसे एक एक करके आपको सारे permissions allow कर देना है बस इतना ही करना है और आपके इश्यू कॉम्प्रिटली फिक्ष्ट हो जाएगा बाई एनी चांस अगर आपको दुबारा से अगरे problem आते तो एप को रिंस्टल कर लिजीगा and install करके रिंस्टल करें साथ चाहते सार्श हेप सब्सक्राइब करें कि अप्डेट करें ठीक है mobile जो फिर आपका update होना चाहिए तो बहुता आपको उपको कोई भी दिक्कतत निये होगा तो इस तरह कि अपने problem को स्वाल कर सकते हैं, उम्हीद करते हैं, आपको ये वीडियो पसने होगा, तैंक्स वाचिंग